नमस्कार दोस्तों, HR Medical Gyan के इस ऑफिशियली यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत हार्दिक स्वागत करते हैं। प्यारे दोस्तों, आप लोगों की प्रीवियसली वीडियोस पर बहुत सारे कमेंट आए थे कि सर abortion के बारे में हमें बताएँ कि हमने mtp kit है वो ले ली है और उसके बाद में abortion है वो कंप्लीट हुआ है या नहीं है, इस चीज़ का हम कैसे पता करें और abortion kit खाने के बाद क्या होता है बॉडी के अंदर, ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो वीडियो कंप्लीट ज़रूर देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। और चैनल पर अगर आप नए हैं ऐसे ही मेडिकल जगत की तमाम जानकारियों के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करें कि abortion की जो किट आती है या जो किट आती है वो डॉक्टर्स के प्रिस्क्रिप्शन के अनुसार ही लें, अपने आप ये मेडिसिन आप नहीं लें, क्योंकि ये मेडिसिन है इसकी वजह से बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होने का चांसेस रहता है कभी कभार। तो हो सकता है आपके बॉडी के अंदर सीवियर एनीमिया हो सकता है और उसके साथ साथ आप जो है हाइपोवोलेमिक शॉक के अंदर जा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें होती है। तो इस वजह से आप लोगों को abortion की जो किट आप लेते हैं डॉक्टर के निर्देशानुसार ही लें और डॉक्टर के ऑब्जर्वेशन के अनुसार ही लें, ठीक है। सबसे पहले बात करें कि ये जो मेडिसिन है वो किट है वो कौन-कौन ले सकता है, तो कौन नहीं ले सकता है इसके बारे में पहले बात कर लेते हैं और उसके बाद में अपने आप पता चल जाएगा कि कौन ले सकता है। सबसे पहले वो लेडीज़ जिसके प्रेगनेंसी के दौरान आ, जो है एब्डोमिनल पेन हो रहा है तो वो नहीं ले, क्योंकि हो ना हो जो प्रेगनेंसी है आपकी वो आ, जो है आपकी फैलोपियन ट्यूब है वहाँ पर लग चुकी है, तो इसको हम आ, जो है एक्टोपिक प्रेगनेंसी बोलते हैं। तो उस सिचुएशन में हम नहीं ले सकते हैं abortion kit को। और सेकंड, आपके फीमेल के अंदर कोई हार्ट डिजीज़ या किडनी डिजीज़ है या फिर और किसी भी प्रकार की जो रीनल है इन जो है मेडिसिन ले रहे हैं इनकी, या फिर ब्लड जो है कोगुलेशन जो ब्लड पतला मतलब खून पतला करने की मेडिसिन चल रही है, तो ये सिचुएशन है, इस दौरान आपको जो है मेडिसिन नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि इससे ब्लीडिंग ज़्यादा हो सकती है और जो क्लाइंट है जो पेशेंट है उसके अंदर ज़्यादा सिचुएशन है वो ख़राब हो सकती है। अब जैसे आपने abortion kit है डॉक्टर के ऑब्जर्वेशन में ले ली है और उसके बाद में जो नॉर्मल ब्लीडिंग का टाइम है तीन से सात दिन तक जो है आपकी ब्लीडिंग वो चल सकती है। इससे ज़्यादा और इससे कम भी चली तो उससे हो सकता है कि abortion आपका कंप्लीट या अनकम्प्लीट हो चुका है। तो आपको अब सबसे मेन आपकी जो टॉपिक है उसके बारे में बात करेंगे कि abortion complete हुआ है या नहीं, इसके बारे में हम कैसे पता कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले एम टी जो किट आता है प्रेगनेंसी टेस्ट बीटा एच सी जी जिसमें डिटेक्ट हम करते हैं, तो प्रेगनेंसी टेस्ट के अंदर किट के अंदर आप जो है उसकी सहायता से आप पता लगा सकते हैं कि आपका जो है प्रेगनेंसी जो है टेस्ट है वो आफ्टर फिफ्टीन डे मतलब पंद्रह दिनों के बाद में आप वो टेस्ट करें।
इसके अलावा एक और मेथड है जिसको हम कंप्लीट तौर पे मान सकते हैं कि डेफिनेटिव मान सकते हैं, तो वो है यूएसजी, अल्ट्रासोनोग्राफी। आप सोनोग्राफी करवाइए, उसके अंदर हो सकता है कि अनकम्प्लीट यदि abortion हुआ है तो वहाँ पर आपको जो है क्लॉट्स देखने को मिल सकते हैं और जो है आपका भ्रूण है, फिटस है, वो यूटेराइन केविटी है उसके अंदर आपको देखने को मिल सकता है। तो ये चीज़ है कि abortion खाने के बाद, किट खाने के बाद क्या होता है, तो आपको पता है कि जो हमारा कंसेप्शन है वो बाहर आता है जैसे ही यूटेराइन केविटी से, उसके बाद में हो सकता है कि कुछ पार्ट अंदर रह सकता है जिसको हम अनकम्प्लीट abortion कहते हैं। यदि आपका जो कंसेप्शन है वो कंप्लीट तौर पर बाहर चला जाता है तो उसको हम बोलते हैं जो है abortion की जो प्रक्रिया है वो हमारी जो है कंप्लीट हो चुकी है। तो अब जैसे abortion आपका कंप्लीट हो गया, उसके बाद में जो है एंटीबायोटिक वगैरह डॉक्टर्स के अनुसार लें, क्योंकि वहाँ से कुछ इन्फेक्शन भी सेकेंडरी हो सकते हैं। तो उन सारी चीज़ों को निपटने के लिए आप डॉक्टर के अनुसार जो मेडिसिन है वो सही तरीके से उसका उपयोग करें, सलाह लें डॉक्टर से, ठीक है। तो ये सारी चीज़ हैं जो आपको करनी होगी। बाकी पोस्ट abortion डाइट के बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। तो डाइट के लिए आप लोगों को जो है नॉर्मल डाइट लें, जैसे कि प्रोटीन है, इनको थोड़ा थोड़ा ज़्यादा ध्यान दें, ठीक है। तो इस तरीके से सारी चीज़ें आपको मेंटेन करने के करने के बाद पोस्ट abortion चलना पड़ेगा, ठीक है। तो ये थी एक खास इन्फॉर्मेशन कि abortion complete हुआ है या नहीं, इसके हम कैसे पता लगा सकते हैं। तो सारी जानकारी कैसे लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, आपकी कोई क्वारी जो, तो हम मिलते हैं। Thank you so much.